अब तक आपने देखा गुड़ू जी रंजू से कहते हैं कि तुम्हारी बेटिया मेरे भेजे गए पैसों पर पलती हैं इसलिए उनके बारे में कोई भी फैसला लेने का हग सिर्फ मुझे हैं रंजू पिछले 14 साल में गुड़ू जी के दिये सारे पैसे वापस कर देती हैं इधर ललिता और लक्की विकी को पता चल जाता है कि गुड़ू जी रंजू के खर गए थे गुड़ू जी ललिता को समझाते हैं कि उन्हें रंजू के यहां क्यों जाना पड़ा जमुनिया की बातों से लक्की विकी को गुड़ू जी की पहली पतनी रंजू और उसके बच्चों के बारे में पता चल जाता है लक्की विकी अपने डैर की इंसल्ट का बदला लेने के लिए कॉलेज में शालू को परिशान करते हैं इधर ललिता डिसाइड करती है कि वो किसी भी कीमत पर रंजू और उसकी बेटियों को इस शेहर में नहीं रहने देगी ललिता को ये बात पता चलती है कि गुड़ू जी छुपके पिछले 14 सालों से लेके अब तक रंजू को पैसे भेशते आएं अब देखिए आगे और हम पैसे इसले भेशते थे क्योंकि हमरी माह वा रहती है तो कौता बेटा है मुझकी तो ठीक है मिश्राजी लेकिनी बात हमें क्यों नहीं बता आप में क्यों नहीं बताया क्या हम मना करते आपकी मां को पैसा भेशने से अब नहीं समझ के क्या रखा है मिश्राजी लगी ता कि अगर आमने पू नहीं बताया सका मतलब यह नहीं कि मने बात छुपाया है छुपाया है अपने मिश्राजी हम आपके बच्चे की माँ बन चुके थे तब भी हमें नहीं पता था क्या था क्या शुपाएंगा आप से बोलिए अब तो हम्री घर की लक्षमी है जो चाहते हैं कि अप्रसाद अपने हाथों से चड़ाईए जो आए कि आज बोला इंपोर्टन मीटिंग है पंडित जी पुजा कर देजी मैं मातारानी को प्रसाद चड़ाता हूं तब तक आप लोग मंदिर की परिक्रमा कर लेजिए फिर प्रसाद में आपको देता हूं चलो मैठी, मंदिर का रांड राउन करते हैं जो आपने कर देजिए चलो झाल झाल आपके पतीदेव का काम जरूर पूरा होगा शुक्रिया पापा राउंड राउंड होगे अब हम चलें गुड्डू मिस्रा अगर ही तो हार बीबी और बच्चे हैं तो उगर में कौन है घर में किसके घर में और ये कौन है अच्छा अच्छा अब हम संजें कि तुम घर काहे नहीं आते हो देखो गुड्डू मिस्रा अब तुम अपना ये नकली बीवी और परिवार को यह चोड़कर तुरंत घर मोचो और एक बात और याद रखना अगर आज सुम घर नहीं आए तो इस घर के दर्वासे हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारे लिए बंदों जाएंगे हमेशा हमेशा के लिए अड़ी जे जी अड़ी अड़ी पूंप शुका के अमारे साथ गुटू जी, हमारी बास यह, हम आपको खोना नहीं चाहते थे, अब तो हमने खो दिया आपको गुटू जी, अब हमारे जीने का कोई मकसद ही नहीं है ऐसे हमक तेगी ललीता जी पिता जी ने जबरदस्ती हमारी शादी करवा दी थी अब मजबूर थे कुछ नी कर सके ठीक है गुर्टू जी आज तो आप मजबूर नहीं है ना खाई अपने बच्चों की कसम और कीजिए फैसला कि आपकी जिन्गी में या तो आपकी मोहबत रहेगी या आपकी मजबूरी या तो हम रहेंगे आपकी जिन्गी में या फिर वो ललीता जी उस दिन बच्चों की कसम खाके हमने आपको चुना था उस दिन के बाद हमने आप से कुछ नहीं चुपाया है कुछ नहीं इसलिए तो रोज नए नए खुलासे हो रहे ना मिश्रा जी उस औरत का इस शहर में आकर रहना उसकी बेटी के शादी का टंटा और उपर से लिफाफे जिसे आप चुपाना कह रही है उसे अमने गहर ज़रुरी समझा इसलिए हमने आपको बताया नहीं हम पर भरोसा कीजिए उस और उस गार में हम नहीं गए है उलगकी की शादी को लेकर टेंशन था बात हमारे जुबान की थी और जहां तक इन पैसों के सवाल है बोवर माँ जाता था पैसे देने हम नहीं ठीके मिश्रा जी खाए हमारे सर के किस्व कि आज की बाद आपक अभी नहीं जाएंगे उससे कभी नहीं मिलेंगे खाए है ना मिश्रा जी दीता जी अगर हम आपकी किस्व खाएंगे तो ऐसा लगेगा कि आपके कहने पर हम नहीं जा रहे हैं हम अगर नहीं जाएंगे तो इसलिए क्योंकि हम आपसे प्यार करते हैं और जिंदगी बार करते रहेंगे हमें लगा था कि इतने सालों में आप कभी उस दूसरी वरत के टच में नहीं रहें पर अभी कुछ दरारे दिखाई देरी हैं और हम उसकिय अपर दर्वाजा लगा कर पंड कर देंगे चार एक दो ती चार एक कट गई तुम्रे खर बैचो दादी आप चीटिंग ना कीजिए खारने लगती है तो हमको बोलती का हम चीटिंग कर रहे हैं वह बैमान हैं हम जा आप दिखिलते तुम्रे साथ लीजिए दादी बन गया आपका रेडियो लेकिन दादी इंटरनेट के जमाने में भी आपको रेडियो से इतना प्यार क्यों इत तुम्रे दादाजी लेके आये थे हमरे लिए हासी हासी हारा दिल अगावेली आपना हुआ धनी धनी बाबोनी के भाग हो दीदी आपके हाथ में क्या हुआ नगा ली न चोड़ और कितनी बार बोला है कि अखाणा को खाणा छोड़ दो अब बताएगी कि कहा दगा पसाद करके आई है दादी वो इस बार गल्ती हमारी है हम स्कूटी चला रहे थे और हमसे एक्सिडेंट हो गया और इसे चोट लगगी दिखाओ तू जादा जोटा येगा दर तू नहीं हो रहा अरे कुछ नहीं मा हलकी सी खरों चाहिए बस मा आप टेंशन मत लीचिये बुलबुलिया दिदी के साथ चालू दी दिये देखिये उन्होंने हाथ पर पट्टी भी करा दिये हम ने दवा लगा दिये मा थोड़ा स्वेलिंग है अभी बड़ करम पानी का सेख लगाएंगे न ठीक हो जाएगा आप एसे ध्यान से चला ना हाथ पर कहीं टूट गए तो अरे बहुरिया हम पर इस च्याम की चाय का का हुआ आज मिलेगी की नहीं हां बस अमा जी अभी लेकिया है जी मा आप रुखिये आप भी तो अभी अभी आई है ना आप ठक गई होंगी आप आराम कीजे हम आप दो अभी फिर से वापस सेंटर जाएंगे काम खतम करने के लो और आज तो रात भर बैट के काम करना होगा वरकर्स को भी वही भे खाना के लाना होगा आप परिशान मत होए आप चाय पीकी सिधा सेंटर जाए और खाना हम बहनी मिलकर बना देंगे और हम खुद आएंगे और यह पूरे सेंटर को भोज देने के तायारी कर रही है इकर का तो उपरवाला यह मालिक है अभी तुम ना इतना दिमाग मौत चलाओ तुबारा कौपल का राकिर है ना सौब परमनेंट हो जाएगा मेरी प्यारी मम्मी हमारी खूबसूर्ती तो हमारी ताकत है इसमें कोई कमी नहीं आएगी लगता है हमारे करन अर्जुन आ गए बुनिया दर्वाजा खुलो अरे ये चोट कैसे लगी? क्या हुआ? ये क्या हुआ? सर पर चोट कैसे आई? ये सब क्या है? ये हो दो? अरे पुनिया जो जागर फॉस्टेट बॉक्स लेकर आओ जल्दी क्या हुआ? चोट कैसे आई ये है? ये हुआ क्या? कुछ बताएगा क्या? बाइक का एक्सिडेंट हुआ क्या? क्या हुआ? पुनिया जल्दी लाओ! बठा बठा ये अरनाने अरहम से दो? हाँ बठाएगा अरे हम पूसे ये सब हुआ कैसे? माम ये सब कुछ हैना डाड की दूसरी वाइफ की बेटियों ने किया है काका? हाँ डाड ये सब काहला जी तकी? हम पूछ रहे हैं तरण्जो के फैमली के बाद में को कैसे पता चला? वह अक्चिली गुडुजी ममी से न गलती से बात निकल गई थी तो मुझे बच्चो को सच बताना पड़ा हम पूछ रहे हैं कॉलिज में क्या हुआ? हो ना क्या है डाड उन्हें पता नी कैसे पता चल गया की हम आपके बेटे तो आकर हमसे उलजने लगी वह दो आमने लड़की सोचकर हाथ नहीं उठाया पर उन्होंने उन्होंने हम पे हाथ भी उठाया और अमरी बाई को धक्का भी दे दिया बाबागो यह लड़की लोग है की जोंगली बिल्ली इतने सा भी दोया नहीं है मॉनमी क्या हाल किया बच्चा लोग का लाली हम ना अभी पुलाता है हाँ और ना बहुत कॉरोप एफायार करता है और फिर नो जोंगली बिल्ली को ना जेल भेजता है हाँ डेड़ हमें उनके खिलाब पुलिस कंपलेंड करवाना है एफायार करने की कोई जरूरत नहीं है अभी तक जिन्दा है हमें मालूमें क्या करना है तुम लोग अपना ध्यान रखो हम उनसे ने पटकर आते हैं मेरी गुदूजी सुनी अब को मेरी कसँ गुदूजी आप वह नहीं जाएंगे उस्क बीची वेज रचिता अपने बादा किया था आप नहीं जाएंगे अगर इस सर के उपर से हो क्या है अगर हम नहीं जाएगी तो यह रोज का खेल हो जाएगा हम पुरी जिंदगी इस दर्थ के साथ रहे कि आपका एक बीता हो अकल है जिसका हिसा हम नहीं है हम वो बीते हो अकल को आज नहीं बनने देंगे गुड़ुची इसे तो हम आज रहे हैं हम नहीं चाते के हमार अकल हमारा आग बच्चा इस की हिमत कैसी हुई हमारे पेटो पर हाथ ठाने के यह पूछना पने गा ना कुछ भी हो जाए गुड़ुची उसे पने पच्चों कैसी परवरिष दिये उसकी प्रॉबलम है हमारी नहीं है हम अमारे बच्चे को समझा देंगे कि उन लड़कियों से दूर रहे वो नहीं मिलेंगे हमारे बच्चे हमारी बात मान लेंगे गुड़ुची गुड़ुची जबसे सब कुछ दुबारा शुरूआ फरेशान हो गए हमेराग को नीद नहीं हाती है अची बज़े सपने आते गुर्ड़ जाए आप ने जहेंगे माह पे गुट जहेंगे लाइटाची अरे क्या होगा लाइटाची लाले माँ अप ठीक तो हैंगे रहेंगे माम को आप शेङबे भापका रॉटाची ॏ क REMण ने निआ इसका तोभ्योत खराफ है ना हमारा कमरे में ले जाए नीचे अठीक अचुमागे। बद्ध़ गंणी लाओ अढ़ी भाणी नीचे माम उतनल क्या लगे है हम तो आराम से ही जीना जाते हैं गुर्टुजी बस आप अपना वादा रखिये अच्चो को हम समझा देंगे वो तो सब कुछ भूल जाएंगे और अगर आप वहा गए तो हम नहीं भूल पाएंगे छीक है आप बस अपनी तबियत और खरामत कीजी अराम कीजिए पुल्डुजी आप नहीं जाएंगे ठीक है रीप बाबा आप तो जैसे तैसे करके मैंने गुडुजी को रोक लिया और हम हमेशा थोईना से कर पाएंगे अरे लाली आप छोड़ो भी जो हो गया सो हो गया ममी प्लीस आपको एपायार की बात करने की क्या सरो थी अच्चो को तो हम समझा देते पर आपको कौन समझाएगा अब हमें सच सच बताओ कि क्या हुआ था मॉम अम तो शालो से डैड की इंसल्ट का बदला लेना चाहते थी अमें भहुते मज़ा आ रहा था उसका इंसल्ट करने में लेकिन पता नहीं कहां से उसकी वो पहलवान बहन बुलबुली आ गई और फिर मॉम चाहतो हम भी जवाब दे सकते थी लेकिन लोगों नहीं हमें अपकत लिया आज के बाद तुम दोनों पापा के सामने इससब बाते नहीं करोगे जो भी कहना है मुझ से काऊगे मैं अपने तरीके से सब कुछ हैंडल करूंगे चाहे कुछ भी हो जाए रंजो और उसकी बेटियों की बात इस घर में नहीं होनी चाहिए हम एसी कोई भी सिच्वेशन नहीं चाहिए जिसकी वज़े से आपके पापा मजबूर हो जाए उस रंजो के घर पे जाने के लिए ठीक है माम ममी एक बात बताईए इंसान सबसे ज़्यादा किस बात से तूटता है उसका जिंदगी और खाना पर जब आफ़ता जाए और यह आफ़ता बात ही कि जब उसके पास पैसे ना हो राइट शुत्ती एक्टम शुत्ती बस जब उसके पेट पे लात पड़ेगी तो वो इस शहर को पेट दिखा कर भाग जाएगी हमें रंजो गुड्डुजी से बहुत दूर जाए बहुत दूर माँ चलिए ना आपसे को जरूरी बात करने है का हुआ सालो? आप एठी जो स्कुटी के एक्सिडेंट की बात बताई थी ना वो सेच नहीं है माँ वो तो हमें तादी की सामने जूत बोलना पड़ा क्योंकि कुछ तो पता है ना दादी परिशान हो जाती अंसर सोरी तो फिर सच का है शालू? अगर लडाई जीतनी हो तो सामने वालों को कमजोर सापित करो फिर चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े है ये दुनिया सिर्फ जीतने वालों को सर पे बिठाती है तुमें हर लडाई अच्छे से लड़नी है फिर उसमें या तो तुम जीतोगे या सीखोगे लेकिन भारों की कभी भी नहीं अच्छ नहीं है माँ वो तो हमें तादी की सामने जूत बोलना पड़ा क्योंकि कुछ तो पता है ना तादी परिशान हुजाती अग अंसर सोरी तो फिर सच का है शालू? बुल-बुलिया को छोड के से लगी? क्योंकि आपकी बुल-बुलिया ने कॉलेज में दो लडकों की पिटाई की है पालतो में लडाई जग नहीं करना है कितने बाद तुम्हें समझाया नहीं समझ में आता है? माँ हम पालतो के लडाई नहीं किये हैं वो शालू दीदी के रिष्टे की बात को लेकर मजाक उड़ा रहे थे उन्हें छेड रहे थी वो ऐसे महम चुप कैसे रहते? एक बात बताओ हमको शालू के रिष्टे की बात चली थी ये बात कॉलिज में कैसे बता चली? वो है ना बच्चु पांडे का बेटा विशेष उसी ने बताया होगा मिल गया अरे तुम तरनों यहां क्या कर रहे हो अरे दीदी वो हमारा टूल बॉक्स है ना स्कूडाइवर नहीं मिल रहा था बस उसे खुज रहे थे अच्छा बुल-बुल्या दीदी क्या आपके कॉलेज में भी गुल्लू जैसे बनमाश लड़के हैं गुल्लू जैसे? कॉलेज के वो लखी विखी के आगे गुल्लू तो बच्चा है तिया देखो बच्चो अच्छे बुरे लोग हर जगा होते हैं लेकिन हमें बात को नजर अंदास करना है तब तक जब तक बात हमारे आत्मसम्मान पर ना आ जाए और आत्मसम्मान के लिए खड़े होने का मतले ये नहीं तो हम किसी को चूट पहुंच जाए अगर लडाई जीतनी हो तो सामने वालों को कमजोर सापित करो पिर चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े हैं ये दुनिया सिर्फ जीतने वालों को सर पे बिठाती है तुमें हर लडाई अच्छे से लड़नी है फिर उसमें या तो तुम जीतोगी या सीखोगे लेकिन हारोगी कभी भी नहीं देखो बचू इंसान के संसकार बताते हैं कि उसकी परवरिष कैसे हुई है और उसकी परवरिष ये बताती है कि उसका परिवार कैसे है हमें अपने परिवार हमारे संसकार और परवरिषवर पूरा नास है बहुत खमंड है ना उसे अपने पच्चो की परवरिषवर हम उसके रिष्टों के सारे धागी ही तूर दें मौं वो कहते हैं ना साम दाम दंड भी बस यही चारो दाव अपनाने हमें और यही परवरिष जिये मैंने तुम्हें तरीका चाहे कोई भी हो नतीजा तुम्हारी फेवर में होना चे अगर हमारा तरीका सही है तो देर भले ही लग जाए लेकिन नतीजे अच्छे ही आएंगे आज तक यही सिखाया हमने तुमको अगर चाहते हो कि दुनिया तुम्हें सर उठा कर देखे तो तुम्हें लगातार अपना कट बढ़ाना होगा देगो पिटिया गट बढ़ा होने से सब कुछ नहीं है तुम सबको अपना किज़दार भी बढ़ा करना है तब ही दुनिया हमें इज़द की नजर से देखेगी अगर लडाई जीतनी हो तो सामने वालों को कमजोर साबित करो फिर चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े ये दुनिया सिर्फ जीतने वालों को सर पे बिठाती है तुम्हें हर लडाई अच्छे से लडनी है फिर उसमें या तो तुम जीतोगे या सीखोगे लेकिन हारोगी कभे भी नहीं और हमारा लाली अपना गोहरा चाल का एक्षिन शुरू करने वाला है मम्मी, लाली का एक्षिन शुरू हो चुका है बहुत काम बाकिए, चलो फटा फट निपताते हैं तुम लोग भी घर जो बहुत देर हो गया इस बेगली को का हो गया इस शहर के घर में भुकम पाने वाला है और वो भुकम हम लाएगे दीदी, पूरे मुहले की लाइट गई है इस परमाजी की, दिली से समय पे कैसे होगी और हमारा लाली अपना गोहरा चाल का एक्षिन शुरू करने वाला है मम्मी, लाली का अक्षिन शुरू हो चुका है बहुत काम बाकित, चलो फटा पर निप्ता पे है तुम लोगी घर चाल बहुत देर होगी है इस बेगली को का हो गया इस शहर के घर में भुकम पाने वाला है और वो भुकम हम लाएगे दीदी, फूरे मुहले की लाइट गई है इस परमाजी की दिने वे समय पे कैसे होगी